अर्जेंटीना ने FIFA WORLD CUP दो हज़ार बाईस के फाइनल में फ्रांस को हराकर वर्ल्ड कप का खिताब जीत लिया। पेनल्टी शूटआउट तक गए इस मुकाबले में अर्जेंटीना ने चार दो से जीत दर्ज की। फाइनल में मिली हार के बाद फ्रांस के फैंस ने अपना आपा खो दिया है और देश के अलग-अलग हिस्सों में दंगे जैसे हालात बन गए हैं। जानकारी सामने आ रही है कि अर्जेंटीना के हाथों मिली हार के बाद पेरिस में जमकर हिंसा हुई और फैंस ने गाड़ियों में तोड़फोड़, आगजनी की। यहां हालात को काबू में लाने के लिए पुलिस को आंसू गैस के गोले दागने पड़े। FIFA WORLD CUP फाइनल के लिए फ्रांस के अलग-अलग शहरों में हजारों की संख्या में लोग सड़कों पर थे। यहां बड़ी-बड़ी स्क्रीन पर वर्ल्ड कप का फाइनल देखा जा रहा था। इसी बीच जैसे-जैसे मैच का माहौल गर्माता गया, फैंस की धड़कनें भी तेज होती गई। लेकिन जैसे ही पेनल्टी शूटआउट में फ्रांस को हार झेलनी पड़ी, देखते ही देखते हालात बेकाबू हो गए और अलग-अलग शहरों से हिंसा की खबरें सामने आ रही हैं।